आप तभी कैसे हो बढ़िया हो तो बच्चो आप सभी पहले प्रक्षामी हो और अभी हमारा हिंदी का प्रियर है है ना तो बच्चो आज हम कुछ नए वर्ण की पहचान करने वारे हैं ठीक है तो यहां पर आप देखिये यह है कौम सा वर्ण यह है यह है दवर्ण कौम सा वर्ण है दवर्ण और दव से क्या है दवर्ण द से डब्रू ठीक है और यहाँ से कौन सा वर्ण है धवर्ण तो फिर धवर्ण से क्या आता है डखकन धवर्ण से डखकन तो आज हम इन दो वर्ण की पहचान करने वाले हैं द से डब्रू और द से डखकन ठीक है बच्चो यदि आप अपकी किताब में देखो दें तो आपको यह दो वर्ण दिखाई देंगे हैं हां और आपको पेंसिल से भी क्लिक कर इसकी अक्षे से प्रैक्पिस करनी है ठीक है बच्चो हां और यहां पे जो एक्टिविटी दी है इसकी टीक्चर आपको भूरा करने इस पें बहुत अच्छी तरह से कलर करना है इसको ठीक है तो अभी हां द से डब्रू यह देखेंगे पहने ठीक है तो फिर देखो यहां फ्रैंड द से डब्रू बाजे डंडं नाचे बंदरिया मेली छम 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 क्या है ज्याना दिया हुआ है? चीचर? तो यह जो ड है. तीकर ये ड से दब. यहाँ शब्दत तयार होता है. और यदि आम हमारे ब़ुषी देखोगे. तो यहाँ पे पुठ कही सारे शब्द दिक्खाई देगी. कही सारे चित्र भी दिक्खाई देगी. तो यह देखो यहां है डलिया तो दो से क्या आता है डलिया दो से डबल रोटी दो से डबुरू हाँ डो से डबुर तो हमें मालूम है तो इसके बाद यहां पेस्टन करें तो यहां पे देखो दो से डिविया दो से डलल तो इस प्रकार दो इस वरण से शब्द तयार होते हैं कि बच्चो अभी हम देखेंगे डो से क्या आता है डो से धकन त्याने कि इस प्रकार धकन कीता है आपको मालूम है धकन हाँ जिसको अमरेजी मिंदीर कहते हैं क्या कहते है और उसको मराट में जाकन असबोलता ठीक है तो बच्चों देखो धोसे धकन धोसे धकन धोसे धकन खाना धकन या का कर पकाओ मील जूल कर सब खाओ इस तरह से धोसे धकन जो हता है वो क्या होता है इसको हम मराठी में जाकन बोलते हैं और अंग्रेजी में लिर बोलते हैं ठीक है बच्चों तो आपने ये धकन देखाओगा तो यहां पर आपको पेजिल से अच्चे थे लिक पेजिल से रिकना है और धो इस मज़ल खोड़न के क्या करनी है प्रैक्टिस करनी है ये डस्बिन है और इसमें हम कुरा फचला डालते है ठीके? तो ये तजबिन है. इसमें यहां पे आपको धो रिखना है. ये तजबिन दी वे आए है. और इसके उप्पर क्या है ये धपकर है. तो ये धबकर से धोandyご हैदा. आपको धो रिखना है. कहाँ सावरा का ही प्रिकन है? ketchup. और यह इस को आपको अच्छे से कलर विकलता है तो मेरे प्याने बच्चों इस प्रकार आपको ये डावरना और ढवरना अच्छे प्रकें से छुडाना है ठीके, बीच में एक जो पेज है वो भी आपको छुडाना है यहाँ पर देखो यह क्या है ये सब? यह सब क्या है हाँ यह तरह तरह की चित्रे है जो वरणा हमने देखे है हाँ यह इसकी रिविजन है तो पहला चित्र दूसरा चित्र यहां पे इस सारे चित्रे है ना हाँ तो यह चित्रों का जो पहला अक्षर है वो को लेकर अच्छे से रिविजन करनी है ठीक है हाँ और व तो जो वर्ण है वो इस box में आपको लिखना है ठीके तो देखो यह कौन है कबूतर तो कबूतर यह उच्छत किससे शुरूर उता है कबूतर से तो यहां पे आएगा कबूतर तो सिर्फ आपको कबूतर लिखना है ठीके उसके बाद है खालबूश तो आपको खॉलिख ना है ठीके इसके बाद भीक्या गमला तो यहां पे आएगा भण ठीके बचो तो इस तरह से आपको अगर द, दम रूब तक आपको यह क्या है पूरा ठीके बाद में को ही क्या है यह है अंगूर अंगुर केसे होते हैं? हही खटे मीटे होते हैं, आपको बहुत पसंद हैं तो ये अंगुरु में भी आपको एक वर अच्छे से बढ़ते हैं कुछ अंगुरु में यह वर्म लिक्के हुए है लेकिन कुछ खाली सिथान यहां पे है ना हाँ तो उसमें आपको पेंसिल से गुड़ हेंडरटे में होनी है ठीक है बच्चों हाँ तो यह बीच का जो पेज है पेज़र फॉर्टी एड और यह फॉर्टी नाइन यह आपको खुद को छुड़ाना है ठीक है तो इस तरह से आज हमने वर्ण द और द इनकी अच्छे से पहचान दोगी है हाँ अब हमारी बार्यादी है हमारे नोड़वू की हाँ तो यहां पर भी आपको यह दोड़ों वर्ण अच्छे स्ताफ्शा दे लिखने है ठीक है बच्चों हाँ इसके बाद हम देख दूएंगे हमारी वर्शिक हाँ तो बच्चों आपको मालूब है हमारी स्कूल का नाम क्या है हाँ सब्भी को आता है अभी है ना हाँ तो अभी आपको यह ड़ दो से डब्रू डो से डबल रोटी डो से डिलिया इस तरह से बोल बोल पर यह आपको अच्छित छोड़ानी है ठीक है इसके बाद है एक वर्षिट भी आपको धह से जाता है, ढकन, धह से ढकना, धह से ढकनी, इस तरह से बोल-बोलकर आपको यह वर्षिट छुड़ानी है, धह से बोला यह भी शब्द आता है, ठीके बिचो? तो इस तरह से आपको यह वर्ष्ट छुड़ानी है और अच्छे से पढ़ाई में करनी है है ना हाँ और जो बच्चे अच्छे से पढ़ाई करेंगे उनको क्या देने वाली है टीचर हाँ उनको टीचर देने वाली है बड़ा स्टार तो अच्छे से आप पुढ़ा दे कोरूं ठीक है बच्चु थैंक यू